हेलो फ्रेंड्स आपके अपने यूट्टीब चैनल भावना रसवी में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए स्वीट कॉन की इटली की रेसिपी लेकर आई जो बनाने में इतनी आसान है और खाने में ये काफी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी भी है इसको बहुत ही आसान तरीके से आप इसको बना कर त्यार कर सकते हैं और इंस्टेंट इटली हमारी जो हैं बन कर त्यार हो जाएगी तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या आप तक मेरे चैनल का सस्क्राइब नहीं किया है तो जरू कीज़ेगा और आज का वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो इसको लैक्षा जरू कीज़ेगा साथ में मुझे comment box में जरू है देगा कि आप ये वीडियो कहां से देख रहें चले फिर इसको बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहां पर ले लेंगे एक grinding का जार और इसके अंदर बुट्टे के दाने मैंने निकाल दिये हैं और इसको अच्छे से पह पयार है अब इसको एक बावल के अंदर निकाल देते हैं तो पेष्ट को हमने जो है एक बावल के अंदर निकाल दिया है उसको एक बड़ साइड में रख दिजै और यहां पर कर लेते है थोड़ी की तैयरे तो मैंने आपर थोड़ी से मटर के दाने को अच्छी से दो कर ले लिया है और अब हम इसको हलका दरदरा ग्राइन करेंगे एक या दो बार ही पल्स मोड पे चलाएगा इसको ज़्यादा हमें एकदम बारिक नहीं करना है पेश्ट नहीं करना है अब इसको अच्छे से क्रश कर लिया है और अब ये जो पेश्ट हैं स्विट कॉन का उसके अंदर हम एक कप सूजी डालेंगे और साथ में उतना ही हम यापत दही डालेंगे तो एक कप जितना ही मैंने यापत दही ले लिया है मैं आपर हरी मिच को काट के डाल रही हूँ तो मैंने आपर दो से तीन हरी मिच ले ली थी उसको काट के डाल दिया साथ में गाजर को अच्छे से चोटी-चोटी टुकडों में काट कर ले लिया है और स्वात के एकोर्णिंग में नहीं आपर नमक इसके अंदर एड़ कर लिया है अब इसको अच्छे से मिक्स कीजिए थोड़ी दिर में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा अब इसके अंदर थोड़ा सा पानी कि आपको जरूरत लगे तो आप इसके अंदर जरूर ढलिए अच्छे से इसको मिक्स कीजिए पूरी तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसको ढखकर 10 मिनिट के लिए छोड़ दीजिए ऐसे ही 10 मिनिट के रेश्ट के बाद आप देख सकते हैं 10 मिनिट हो चुके हैं और सूजी जो हैं गरम होने जीजिए जब दिल अच्छे से गरम हो जाए उसके बाद इसके अंदर सरसो के दाने डाल दीजिए सरसो के दाने को अच्छे से चटकने दीजिए अब जब ये चटक जाए उसके बाद इसके अंदर उड़त की दाल डाल दीगे बिना चिलके वाली साथ में चना दाल एक चमच जितनी ही डाल देने और अच्छे से इसको mix कीजिए और गरम गरम तड़की को बैटर के उपर मिला लीजिए तो इस तरीकी से हमें गरमा गरम तड़की को इसके उपर लगा लेना है जिसे की इसके अंदर काफी अच्छा टेस्ट आएगा और इस तड़की को अच्छे से mix कीजिए तो इस तरीकी का हमने बेटर बना के तयार किया है मुझे थोड़ा सा इसके अंदर पानी की जरुवत लग रही है तो मैं थोड़ा सा यहां पर और डालूंगे और इसको जो है अच्छे से इसको mix कर लेना है अब यहां पर इडली की जो stand है वो ले लेते हैं हम तो इस तरीके से जो इडली की plate हैं उसको आप oil से थोड़ा सा brush की साथा से इस तरीके से grease कर लीजे जिससे की इडली आसानी से निकल जाए तो इसी तरेके से हमें सारी की सारी plate को जो हैoine जो grease कर लेना है तो ये काम आपको थोड़ा पहले करना है अब अच्छे से ये परफेक्ट बन कर तेयर हो चुका है बैटर हमारा और अब हम इसके अंदर इनो डालेंगे तो आप यहाँ पर बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अब यहाँ पर इनो का इस्तेमाल कर रही हूँ तो एक पाउच इनो हमें इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से इसको हलके हाथों से मिक्स कर लेना है तो इस तरीके से आप इसको मिक्स कर दीजे अब यहां पर जो स्टेम मैंने यहां पर पानी इडली का जो कुकर हैं उसके अंदर मैंने पानी पहले ही गरम होने के लिए रख दिया था तो अब इसके अंदर भाप निकलना शुरू हो चुकिए इस तरीके से आप स्टेन को जमा लीजिए और अब आप धकन लगा लीजिए और इसको 5 मिनट ऐसे ही कुक होने दीजिए तो चले 5 मिनट बाद इसको चेक कर लेते हैं और इसको हम निकाल देते हैं आप चाहें तो इसको वैसे भी मैंने चेक कर लिया इसको यह अच्छे से कुक हो चुकिए अब हम इसको निकाल देते हैं और अगर आपको थोड़ा सा विए डूट हो तो आप क्या कीजिँ फीग लीजे अपर चाकू ले लीजे उसकी साहता से आपूस को चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूरी तरीके से ठन्ना हो नहीं दीजिए और यह चाकू की साहता से शेधी से और इस मुझाल दीजिए। तो ये देखी दोस्तो इस तरीके से आसानी से निकल कर आ जाएगी तो फ्रेंडस आप देख सकते हैं बुट्टे की जो स्वीट कॉन की जो इडली हैं हमारी बनकर तेयार हो चुकी है और एकदम जल्दी जल्दी ये बन जाती है इसमें आपको बनाने में कोई ज़्यादा टाइम लगने वाला नहीं है और काफी ज़्यादा टेस्टी और अच्छी बनकर तेयार हो जाती है आप भी इसको एक पर ज़रू ट्राइ कीजिए आप बहुत ही अच्छी और शांदार वाली इडली बना कर तेयार कर लेंगे तो फ्रेंट्स उमीद हैं आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा और इसी तरीकी की नई-ने रेसिपीस देखने के लिए चैनल को ज़रू से सस्क्राइब कीजिएगा और वीडियो आज का आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है तो लैक शेर जरू कीजिएगा साथ में मुझे कमेंट बॉक्स में जरू बताएगा कि आप ये वीडियो कहां से देख रहे हैं और आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे तब तक के लिए जैसे किश्णा